Welcome friends, आज हम कंपैरिजन करेंगे top 10 original Bollywood movies versus top 10 remake south movies के box office collection comparison video को लेकर। और ये इस सीरीज का तीसरा पार्ट है। इससे भी पहले हम इसके दो पार्ट ऑलरेडी बना चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एंड स्क्रीन में दे दूंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर 1 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है जब we met, जो कि रिलीज हुई थी 26 अक्टूबर 2007 को, जिसका बजट था 15 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 31 करोड़ 6 लाख रुपीस का और मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 50 करोड़ 93 लाख रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी को हिट का वर्डिक्ट मिला था। वहीं पर इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तमिल लैंग्वेज में कंडेन कदले नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 30 अक्टूबर 2009 को, जिसका बजट था 7 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 15 करोड़ रुपीस का और मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस से 20 करोड़ रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। तो यहाँ पर दोनों ही मूवी सक्सेसफुल साबित हुई थी, तो दोनों फिल्म इंडस्ट्री को मिलता है इक्वल पॉइंट। नंबर 2 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है पिंक, जो कि रिलीज हुई थी 16 सितंबर 2016 को, जिसका बजट था 30 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 65 करोड़ 52 लाख रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस से 108 करोड़ 87 लाख रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। वहीं पर इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तमिल लैंग्वेज में नेरकोंडा परवाई नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 8 अगस्त 2019 को, जिसका बजट था 50 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 86 करोड़ 10 लाख रुपीस का और मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 126 करोड़ 10 लाख रुपीस का और मूवी बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। तो यहाँ पर दोनों इंडस्ट्री को फिर से मिलता है इक्वल पॉइंट। नंबर 3 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है Bol Bachchan, जो कि रिलीज हुई थी 6 जुलाई 2012 को, जिसका बजट था 50 करोड़ रुपीस का और इसने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 100 करोड़ 5 लाख रुपीस का और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर मूवी ने 165 करोड़ 68 लाख रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। वहीं पर इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तेलुगु लैंग्वेज में मसाला नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 14 नवंबर 2013 को, जिसका बजट था 35 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 35 करोड़ रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस से 40 करोड़ रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। तो यहाँ पर 1 पॉइंट मिलता है बॉलीवुड इंडस्ट्री को। नंबर 4 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है ओ माई गॉड, जो कि रिलीज हुई थी 28 सितंबर 2012 को, जिसका बजट था 20 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 81 करोड़ 43 लाख रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 150 करोड़ रुपीस का और मूवी बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तेलुगु लैंग्वेज में गोपाला गोपाला नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 10 जनवरी 2015 को, जिसका बजट था 12 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 60 करोड़ रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 88 करोड़ रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी सुपरहिट साबित हुई थी। तो यहाँ पर दोनों ही फिल्म इंडस्ट्री को मिलता है इक्वल पॉइंट। नंबर 5 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है बंटी और बबली, जो कि रिलीज हुई थी 27 मई 2005 को, जिसका बजट था 12 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 36 करोड़ 25 लाख रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 63 करोड़ 74 लाख रुपीस का और मूवी बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तेलुगु लैंग्वेज में भाले डोनगालू नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 4 अप्रैल 2008 को, जिसका बजट था 8 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 5 करोड़ रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 7 करोड़ रुपीस का और मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। तो यहाँ पर 1 पॉइंट मिलता है बॉलीवुड इंडस्ट्री को। नंबर 6 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है सरकार, जो कि रिलीज हुई थी 1 जुलाई 2005 को, जिसका बजट था 13 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 24 करोड़ 64 लाख रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 39 करोड़ 30 लाख रुपीस का और मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। वहीं पर इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तेलुगु लैंग्वेज में रावड़ी नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 4 अप्रैल 2014 को, जिसका बजट था 10 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 25 करोड़ रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 33 करोड़ रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। तो यहाँ पर दोनों इंडस्ट्री को मिलता है इक्वल पॉइंट।
नंबर 7 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है लव आजकल, जो कि रिलीज हुई थी 31 जुलाई 2009 को, जिसका बजट था 50 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 66 करोड़ 56 लाख रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 120 करोड़ रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तेलुगु लैंग्वेज में तीन मार नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 14 अप्रैल 2011 को, जिसका बजट था 20 करोड़ रुपीस का और इसने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 14 करोड़ रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 18 करोड़ रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। तो यहाँ पर 1 पॉइंट मिलता है बॉलीवुड इंडस्ट्री को। नंबर 8 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है आशिकी, जो कि रिलीज हुई थी 23 जुलाई 1990 को, जिसका बजट था 1 करोड़ रुपीस का और इसने इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 3 करोड़ 25 लाख रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 5 करोड़ रुपीस का और मूवी बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तमिल लैंग्वेज में रोजा नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 15 अगस्त 1992 को, जिसका बजट था 60 लाख रुपीस का और इसने इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 2 करोड़ 30 लाख रुपीस का और मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। तो यहाँ पर दोनों फिल्म इंडस्ट्री को मिलता है इक्वल पॉइंट। नंबर 9 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है आशिकी 2, जो कि आई थी 26 अप्रैल 2013 को, जिसका बजट था 15 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 78 करोड़ 10 लाख रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 109 करोड़ 7 लाख रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तेलुगु लैंग्वेज में ने जतका नेनुंडली नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 22 अगस्त 2014 को, जिसका बजट था 10 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 11 करोड़ रुपीस का और मूवी बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। तो यहाँ पर 1 पॉइंट मिलता है बॉलीवुड इंडस्ट्री को। नंबर 10 पर ओरिजिनल बॉलीवुड मूवी है जॉली LLB, जो कि रिलीज हुई थी 15 मार्च 2013 को, जिसका बजट था 13 करोड़ 50 लाख रुपीस का। मूवी ने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 30 करोड़ 32 लाख रुपीस का। मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 43 करोड़ 29 लाख रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। वहीं पर इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक तमिल लैंग्वेज में मनीथन नाम से बनाया गया था, जो कि रिलीज हुई थी 29 अप्रैल 2016 को, जिसका बजट था 6 करोड़ रुपीस का और इसने इंडिया से नेट कलेक्शन किया था 14 करोड़ रुपीस का और मूवी ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 18 करोड़ रुपीस का कलेक्शन किया था और मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। तो यहाँ पर दोनों ही फिल्म इंडस्ट्री को मिलता है इक्वल पॉइंट। और इसी के साथ 10-6 के स्कोर से आज के ओरिजिनल वर्सेस रीमेक के कंपैरिजन वीडियो का विनर है बॉलीवुड इंडस्ट्री। और जाने से पहले अगर आपने इसका फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो स्क्रीन पर जो प्लेलिस्ट की वीडियो आ रही है उस पर क्लिक करके वीडियो को देख लीजिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।